अठार्मी शतादी का युग था उस समय राजनैते, सामाजे, आध्यात्मे सभी शेत्रों में च्छाय हुए थे अंधाधुन्दी और अंधका उसी दौरान भारत की धर्ती पर हुआ एक दिव्यावतरण जिन्होंने हजारों वर्ष पुराने सांस्क्रितिक फलक पर एक दिव्य द्रिष्टी डालकर प्रकाश फैलाया पोथियों तथा वाद प्रतिवाद में विस्मित हो चुगे वैदिक अध्यात्मिक सिधान्त का उद्खोश किया जिन्होंने कठोर तब करके संयम की टूटी हुई पालों को व्यवस्थित किया जिन्होंने अनेकों का जीवन परिवर्तन करके समाज में शांति का सूर्योदै किया जिन्होंने अन्ध श्रद्धाओं के विरोध श्रद्धा की विज़य स्थापित की जिन्होंने विश्व के समाक्ष नहस्वार्थ प्रार्तना का एक अध्वितिय उधारन प्रस्तुत किया जिन्होंने धर्म के नाम पर चल रही पाश्विक रूडियों का प्रतिकार किया जिन्होंने गरीवों को सहारा देकर उनका भी उद्धार किया जिन्होंने महान गुणातीत संत परंपरा इस्थापित करके मुक्तिका शाश्वत मार्ग प्रशस्त किया मानव जाति को सुक शांति और मुक्ति की दिव्य चिरंतन प्रेणा देने वाले भगवान श्री स्वामी नारायर